नमस्कार दोस्तों, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र होने का जो दावा करता है देश, वहाँ पर जो नए बने हैं राष्ट्रपति Donald Trump, उनके बनने से विश्व कूटनीति पर क्या असर पड़ेगा, क्योंकि उनके घर में क्या असर पड़ेगा इस पर तो चर्चा हो ही रही है, कैसे बने, क्यों बने। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि नए अमरीकी राष्ट्रपति का असर कम से कम जो संघर्ष के इलाके हैं दुनिया में दो जो चल रहे हैं, वहाँ क्या फर्क पड़ेगा, और साथ ही साथ जिस तरह से Trade Wars के लिए वह कुख्यात रहे हैं उस पर भी क्या असर पड़ेगा, क्या वे बढ़ेंगी, और इस पर हम बात करेंगे Prabir Purkayastha से। प्रबीर, दुनिया ने देखा, बहुत क्यूरियोसिटी थी कि क्या होने जा रहा है अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव में, और अंततः हमारे सामने नतीजे आए जिसके बारे में क्यास लगाया ही जा रहा था। Donald Trump जीत गए और कमला हैरिस हार गई। आज जो सबसे बड़ा सवाल बतौर भारतीय मेरे दिमाग में है, और अब हम सब ग्लोबल सिटीजन <laughs> कहते हैं खुद को, कि अंततः होने क्या जा रहा है Trump के बनने से राष्ट्रपति, क्या जो पश्चिम एशिया है उसमें जिस तरह से एक संघर्ष चल रहा है पिछले एक साल से, जिस तरह से हालात है वहां पर, वो हालात किस दिशा में जाएंगे, आपको क्या लगता है?
देखिए, ये एक विषय है जहां पर चाहे वो Trump हो, चाहे पहले हिलरी क्लिंटन, ओबामा, इसके बाद बाइडेन, राजनीतिक तौर पे, कूटनीतिक तौर पे कोई खास फर्क नजर नहीं आता। सब अमेरिकन प्रेसिडेंट इस वक्त पूरी तरह से नेतन्याहू सरकार के पीछे रहे हैं और जो भी वादा थे फिलिस्तीन के बारे में उसको तिलांजलि देने में पूरी तरह से नेतन्याहू इजरायली सरकार के साथ रहे। इस वक्त जो खतरनाक जंग चल रहा है जिस पे जेनोसाइड दिख रहा है सामने, सबके सामने, गाजा में जो हो रहा है और लेबनान पर भी जो शुरू हुआ है, दोनों को देखते हुए Trump का इस बारे में कोई दखलंदाजी होगी फिलिस्तीनियों के पक्ष में, ये नहीं लगता।
जी।
हालांकि लोगों को उम्मीद है, कुछ लोगों का ये तो जो क्या कहते हैं डेविल जो हमने देख रहे हैं, तो डेविल जो नहीं है, नहीं आया, उसको देखना बेहतर है। बट मुझे नहीं लगता इन दोनों में से इसमें कोई फर्क होने वाला है।
मैं यहाँ इसलिए ये सवाल आपसे पूछ रही हूँ कि 2016 में जब Donald Trump बने थे राष्ट्रपति पहली बार, उस समय भी उनके शासनकाल में उन्होंने फिलिस्तीन की जनता के विरोध में Israel के पक्ष में कई अहम फैसले किए थे। और आज की तारीख में भी यह बताया यह आशंका बहुत तगड़ी है, खासतौर से फिलिस्तीन के लोगों में और हमास ने खुद बोला भी है कि क्या हमला तेज होगा, क्या जेनोसाइड तेज होगा, और जो कुछ restrictions, the so called restrictions थे Israel के ऊपर, वो कम हो जाएँगे, क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ है कि जीता राष्ट्रपति अमेरिका का है, Israel में पोस्टर लगा है congratulation Trump, make Israel great.
नहीं नहीं, मैं इन सब चीज़ों में ज़्यादा तवज्जो नहीं देता हूँ, करता हूँ। साफ बात है, जेनोसाइड चल रहा है, इससे और क्या हो सकता है? सवाल जो है, अलग सवाल जो खड़ा है कि ट्रंप ईरान के साथ क्या करेगा, वो अभी भी कह सकते हैं सवाल है, प्रश्न चिन्ह है। पर Israel में, Israel जिस तरह से इस वक्त जेनोसाइड चला रहे हैं, उसके पीछे अमेरिका की बम, बारूद, समर्थन ये अगर ना हो तो एक दिन भी नहीं चलेगा। तो इसीलिए कहना कि ट्रंप आने से और भी खतरा बढ़ेगा, फिलिस्तीन के लोग कहेंगे और क्या खतरा बढ़ सकता है, हम तो हर रोज हमारे ऊपर बमबारी हो रही है, हमारे पर हमारे पर
मारे जा रहे हैं, पच्चीस हजार बच्चे मारे गए यूएन के हिसाब से।
इवन के हिसाब से। पर इससे और भी बड़ी जो बातें हैं, भूखमरी की कगार पे जो है, कोई सप्लाईज नहीं जा रहा है इस वक्त। यूएनआरडब्ल्यूए के उन्होंने जो यूएन के जो रिलीफ ऑर्गेनाइजेशंस उनको बंद बंद कर दिया वहाँ से जाने आने में, तो कोई सामान वहाँ नहीं पहुँच रहा है और पूरा दुनिया चुप है।
उनरा जी,
और दुनिया का तो कोई सुनने वाला नहीं है, सुनेगा तो सिर्फ अमेरिका का। क्यों? क्यों अमेरिका से हथियार जा रहा है, अमेरिका से पैसा जा रहा है। और इसी जंग में कोई भी प्रोटेक्शन अगर चाहिए, जैसे ईरान से जंग होगा तो उसका प्रोटेक्शन अमेरिका से चाहिए। ये देखते हुए सवाल इस वक्त बाइडेन वर्सेस ट्रंप या कमला हैरिस वर्सेस ट्रंप नहीं है, Israel और फिलिस्तीन की इशू पे दुनिया क्या करेगी, हम और आप क्या करेंगे, दूसरे मुल्क क्या करेंगे, ये सवाल है। और मैं समझता हूँ कि ये जहाँ इसमें ट्रंप और बाइडेन सवाल नहीं है, ट्रंप और हैरिस सवाल नहीं है, सवाल यह है कि इजरायली स्टेट जो है उसके अंदर जो दरार दिख रही है, जहाँ पर अब देख ही रहे हैं, वहाँ पर कुछ मिनिस्टर्स, रक्षा मंत्री को हटाया गया, ये सबसे क्लोज थे इनके नेतन्याहू के, तो वहाँ पर जंग चलाने का शक्ति क्या उसकी मिलिट्री में कितनी देर तक है, इसको एक आर्मी जो है ना, ये प्रोफेशनल आर्मी नहीं है, आधे से ज़्यादा लोग रिजर्विस्ट्स हैं।
उनके रक्षा मंत्री को हटाया गया। हम्म।
वो कुछ दिन प्रैक्टिस करते हैं, साल में एक महीना दो हफ्ता प्रैक्टिस करते हैं और जंग होता है तो पूरी तरह से आते हैं। तो उनकी इकोनॉमी के एक बहुत बड़ा हिस्सा काम करने वाले जंग में है। कितने दिन इस तरह से वो चला पाएँगे ये सवाल है। और यही सवाल देखते हुए उसके रक्षा मंत्री ने कहा था अब सीज फायर की ओर हमें बढ़ना चाहिए, जो ना इसने नेतन्याहू ने निका, इनकार किया उससे। तो ये देखते हुए मैं नहीं समझता ये यूएस के हाथ में है, ये तो Israel के जनता के हाथ में है, जो कि अरब जनता नहीं है, यहूदी जनता है, उनके हाथ में है। वो किस दिशा में बढ़ना चाहते, वो और जेनोसाइड की चलाना चाहते हैं या नहीं चलाना चाहते, क्या उनकी इकोनॉमी इसको बर्दाश्त कर पाएगी या नहीं।
तो बुनियादी तौर पे आपको लगता है कि ट्रंप और जो बाइडन Israel और फिलिस्तीन के मसले पे कोई ज़्यादा उनमें परिवर्तन आने की या कोई रुख में चेंज होने की गुंजाइश नहीं है?
अगर हो गया बहुत ही खुशखबरी होगी दुनिया के लिए, पर उम्मीद नहीं करना चाहिए।
उम्मीद नहीं करना चाहिए। और इसी क्रम में जो दूसरा संघर्ष चल रहा है यूक्रेन और रूस को लेकर, मैं इसलिए ये दोनों चीज़ों का जिक्र सबसे पहले करना चाहती हूँ क्योंकि जीतने के बाद ट्रंप ने जो अपना भाषण दिया उसमें कहा कि मैं कोई युद्ध शुरू नहीं करूंगा, करता हूं और मैं युद्ध के समाप्ति के लिए बात करूंगा। तो और यूक्रेन को लेकर वो अपने चुनावी भाषण के समय भी कह रहे थे कि हम कब तक अपने खर्चे से उसको हथियार दें। तो क्या आपको लगता है कि यहाँ पर भी स्थिति कुछ बदलेगी या वैसी ही रहेगी?
यहाँ पर तीन इस पे प्लेयर्स हैं, रशिया, अमेरिका और वेस्टर्न यूरोप। वेस्टर्न यूरोप के देश पूरी तरह से इस लड़ाई में शिरकत कर रहे हैं।
जी।
जर्मनी हो, फ्रांस हो, इनके हथियार, इनके समर्थन सब इसमें है। अमेरिका को तो है ही। तो ट्रंप का इसमें यही होगा कि अगर जंग चलाना चाहते चलाए, तो पैसा दे,
हम क्यों पैसा खर्च करें,
हम क्यों पैसा खर्च कर रहे हैं, ये तो यूरोप में जंग हो रहा है। अगर हमारे हथियार लेंगे तो ठीक है, पैसा कोई दे और यूरोप पैसा दे, क्योंकि उसकी तो बॉर्डर के पास ही हो रही, यूरोप में हो रही लड़ाई। तो ये उस उसके जो समझ है, तो उसको देखते हुए लगता है कि यूक्रेन पर दबाव बढ़ेगा कि वो किसी ना किसी तरह से एक समझौता रूस से करे। दूसरी बात जो यूक्रेन में है, सभी को मालूम है, न्यूयॉर्क टाइम्स भी वो लिख रहा है इस बारे में, Washington Post, New York Times, Financial Times, जिसको कहेंगे उनकी दुनिया की दुनिया की नुमाइंदों नुमाइंदों की नहीं, वेस्टर्न लीडर्स के अखबार है जो है, इकोनॉमिस्ट है, सब कह रहे हैं यूक्रेन की फौज जो है इस वक्त और जंग करने की स्थिति में नहीं है।
जी। अखबार हैं, हम्म हम्म।
बड़े पैमाने में हम सहायता दे तो शायद वो करें, पर अब जो है जंग ऐसे मोड़ पे पहुँच गया कि रूस बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और ये बहुत जल्दी ही इस जंग को समाप्त करने की समय आ गया है। तो उसको देखते हुए ट्रंप क्या करेगा या एक बात तो है, नया प्रेसिडेंट है तो वो देखेगा कि चलो इस पे कुछ हम कर देते हैं तो सबको शायद अच्छा लगेगा, हमारी थोड़ी सी चमक आ जाएगी चेहरे पे। पर सवाल इसकी है कि यूरोप कितना पैसा खर्च करने के लिए तैयार है। Trump Trump तो साफ़ बात है कि पैसा दो तब हम हथियार देंगे।
हथियार देंगे और बाकी करें।
पैसा कौन देना, आपको देना है क्योंकि आप यूरोप में हो, हम नहीं।
जी, तो ये एक थोड़ी सी तस्वीर इसका मतलब है बाइडन से बदलेगी ट्रंप के दौर तक?
बाइडेन तो अभी चार महीना और है, तो आप क्यों कह रहे बाइडेन के बाद? ये आपका शपथ लेगा Trump 20 तारीख जनवरी को, अभी वक्त है, दो महीना और वक्त है और दो महीना लगे उसको कामान संभालने में।
20 तारीख को, 20 जनवरी को। जी,
अभी मुझे लगता है इसके बारे में शांति वार्ता जो है धीरे धीरे शुरू होने वाला है, शायद हो सकती है।
थोड़ी तेज हो सकती है।
इस पे बहुत ज़्यादा इसमें निर्णायक होगा यूरोप, वेस्टर्न यूरोप क्या करता है। अब जर्मनी में क्राइसिस है इसको लेके, फ्रांस में इसको लेके क्राइसिस है, वो क्या करते हैं तो वो देखना पड़ेगा। अगर वो जंग के पक्ष में है और पैसा खर्च करने के लिए तैयार है तो जंग चलेगा। पर मुझे लगता है सभी को अब एहसास हो गया है जंग और और जंग और चलाना यूक्रेन को और भी क्या कहेंगे पूरी तरह से हारने की रास्ते पे पहुँचा देंगे।
कि काफी कीमत देनी पड़ रही है उनको।
तो इसीलिए इस वक्त शायद इसको किसी तरह से सुलह करना और एक समझौता करना शायद ज़रूरी है उनके लिए भी। तो देखते हैं क्या होता है।
जी, और तीसरा जो बड़ा मुद्दा है वो है व्यापार का, Trade Wars का है, और इसके लिए भी काफी कुख्यात रहे हैं ट्रंप। और ट्रंप का जो पिछला शासनकाल था उसने दुनिया के अच्छे खासे हिस्से में इसका असर भी देखने को मिला था, जिसमें भारत भी शामिल है, जहां एक सेक्शन में काफी फील गुड चल रहा है अभी और लोगों को लग रहा है आ, कि बस हमारा ही राष्ट्रपति आ गया है, पुराना मित्र है और बहुत ही भला भला होने वाला है। ये जो Trade Wars का बात है, रिस्ट्रिक्शंस की बात है, इसका जो खौफ है आज तमाम एडिट्स भारत में भी लिखे जा रहे हैं इसके संदर्भ में कि हमें काफी सतर्क निगाह रखनी पड़ेगी, भारत का क्या होगा, भारत के व्यापार का क्या होगा, ये कितना बड़ा मुद्दा आपको दिखाई दे रहा है आज की तारीख में?
ट्रंप ट्रांजैक्शनल है, हर चीज़ को लेन देन जो है वो व्यापारी की नज़र से देखता है। पूंजीपति रहा है तो पूंजीपति की दृष्टि से ही देखेगा और किसी किस दृष्टि से देख दृष्टि से देखेगा। तो याद होगा आपको, ट्रंप ने ड्यूटी लगाए थे चीन पे। चीन की लड़ाई जो है, व्यापारिक लड़ाई शुरू हुआ था ट्रंप की शुरुआत से, हालाँकि पहले से भी चल रहा था, सैंक्शंस वगैरह शुरू हुआ था, पर ये जो है काफ़ी इंटेंस हुआ था ट्रंप के रहने पर पर उसके बाद बाइडेन उससे पीछे नहीं हटा, बल्कि आगे ही गया।
जी। हम्म।
तो सैंक्शंस और भी बढ़ा। रूस पे सैंक्शंस बाइडेन ने लगाए, बाइडेन प्रेसिडेंट होते हुए रूस पे जो सैंक्शंस लगे हैं तब लगे हैं।
हम्म।
और दुनिया को समझ में आ गया कि अमेरिका इस वक्त जो है किसी भी देश के साथ संबंध ट्रांजैक्शनल रखना चाहता है। तो ये कह कहे जो भी, जुबानी जो भी कहे, लेन देन को इसी आधार पे चलाना चाहता, हमारा क्या फ़ायदा?
लेन देन आधारी। हम्म।
और हमारा अगर फ़ायदा नहीं है तो हम डब्ल्यूटीओ भी तिलांजलि के लिए देने के लिए तैयार है। डब्ल्यूटीओ इस वक्त मॉरिबंड मॉरिबंड हो गया, ठीक है ना?
वैसे भी हाँ वैसे भी हाँ वैसे भी एक तरह से वो मॉन्यूमेंट है।
मॉन्यूमेंट नहीं, मॉरिबंड है, क्योंकि उसकी जो डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है उसको अमेरिका ने पूरा नाकाम बना दिया है। उस पर कोई लोग रखने के लिए उसकी सम्मति चाहिए, वो नहीं दिया है, ठीक है, तो नाकाम है।
हम्म।
तो डिस्प्यूट डिस्प्यूट सेटलमेंट नहीं होता तो डब्ल्यूटीओ को कोई काम ही नहीं है।
पूरी तरह से मृत प्राय है।
तो ये बात जो है देखते हुए इस मामले में चीन के खिलाफ जो उनकी आर्थिक लड़ाई है वो चलेगी, पर यह नहीं समझना चाहिए कि हमको छूट मिलेगी कि एक
लेकिन भारत से तो बहुत अच्छे रिश्ते हैं। भारत में वो कहते हैं कि प्रधानमंत्री बहुत मेरे अच्छे दोस्त हैं।
उससे कोई फर्क नहीं पड़ता,
यहाँ प्रधानमंत्री कहते हैं कि मेरा पुराना दोस्त आ गया है।
सब ठीक है, दोस्ती तो है, उससे क्या फर्क पड़ता। जब पैसे की बात आएगी, पूंजीपति किसी का दोस्त नहीं होता, ठीक है ना, उसको मुनाफा देखना है। तो एक बात तो है कि अमेरिका की इकोनॉमी इस वक्त नीचे की तरफ जा रहा है, उसका ये आज के दिन दिन पे उसका इंडस्ट्रीज जो है कॉम्पिटिटिव नहीं है। ये देखते हुए उसकी जगह कौन लेगा ये सवाल है। चीन तो ले ही रहा था, उसको आप सैंक्शंस करेंगे तो उसके पीछे और कौन है? साउथ ईस्ट एशिया के मुल्क हैं, इंडिया है, कोरिया है। तो ये मुल्कें जो है इस वक्त इस स्थिति में है कि वो अमेरिका में क्या इंडस्ट्री इंडस्ट्रियल गुड्स जो अमेरिका ने बनाना बंद कर दिया करीब करीब, उसकी गाड़ियाँ आजकल जो वहाँ नहीं बनती, वो भी चीन में बनती थी।
हम्म। हम्म।
तो ये जो चीज़ें हैं कहाँ जाएगी, कहाँ उसको निमंत्रण करेंगे और वहाँ से फिर अमेरिका को बेचेंगे। अमेरिका की सबसे बड़ी बात है कि डॉलर उनका है, तो डॉलर छापना उनका अधिकार है और इसीलिए डेफिसिट इकोनॉमी वो चला सकता और कोई मुल्क नहीं चला सकता। तो ये देखते हुए क्या ऑफशोर कर देंगे उनकी इंडस्ट्रियल डिमांड्स को इंडिया में, ये इंडिया बैठा हुआ है उस ताक में। पर सवाल है कि ये जिस रास्ते पे जा रहा है कि जो कहेंगे ट्रेड वॉर जो जा रहा है, इसके गिरफ्त में सभी मुल्क आएँगे। तो ये नहीं समझा हमारे लिए भी कोई छूट होगी। हम दवाइयों के बारे में देख चुके हैं, ट्रंप हो, बाइडन हो, पेटेंट वगैरह इशू पे बिल्कुल एक ही रवैया होता है।
हम्म पेटेंट्स हाँ।
हाँ, 19-20 की थोड़ी हो जाएगी, आपने गए वहाँ पर या ट्रंप यहाँ पर आया तो कुछ चीज़ें कहा कि कर देंगे, पर हकीकत यह है कि अमेरिका इस वक्त इस तरह का कोई चीज़ करने की स्थिति में नहीं है। उसकी इकोनॉमी जो है इस वक्त डावाडोल है। वो धीरे धीरे इंडस्ट्री हो, साइंस हो, जो भी कहेंगे कटिंग एज चीज़ें हैं, उसमें पीछे हट रहे हैं। और चीन, भारतवर्ष भी भारतवर्ष भी अगर आप देखें उन चीज़ों में आगे आ रहे हैं। हमारा प्रॉब्लम दूसरा है कि हमारा यहाँ पर इंडस्ट्री के जगह पे हम सर्विसेज इकोनॉमी जो गए हैं, उसीलिए हमारा वहाँ पर एक्सपोर्ट जो है हम सर्विसेज करते हैं, हम इंडस्ट्रियल गुड्स पे इस तरह से मार्केट पे नहीं है। ये अलग दिन की अलग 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 विषय आ जाता है।
जी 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 हाँ।
तो हमारे लिए क्या करना है दूसरे बाद में उसकी चर्चा कर सकते हैं, पर हकीकत जो है कि उस जगह को फिल करने के लिए, भरने के लिए चीन साउथ ईस्ट एशिया है, पर हम अभी भी उस स्थिति में नहीं है। पहुंचना चाहिए, पर वो बात की बात है। इसीलिए भारतवर्ष और चाइना और अमेरिका ज़ीरो सम गेम नहीं है कि चीन हारेगा तो हमें फ़ायदा होगा, अमेरिका का फ़ायदा होगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि दुनिया की अर्थनीति उस तरह उस तरह से नहीं चलता। इसीलिए ये जो चीज़ है देखनी पड़ेगी किस रास्ते पे रास्ते पे जाता है। पर मैं नहीं समझता हूँ कि दोस्ती या दुश्मनी ये जो है व्यापार में चलता है, इस पे तो मुनाफा चलता है। और इस वक्त चीन की जगह भारत भर उसको उसको उस जगह को ले नहीं सकता, लेने में वक्त लगेगा अगर हम उस रास्ते पे चलना चाहते हैं। तो इसीलिए देखना पड़ेगा चीन और अमेरिका के बीच में ये जो ट्रेड वॉर है वो किस तरह से चलेगा, और हम हमारा संबंध चीन से और अमेरिका से डी लिंक करना पड़ेगा, जो हमारा विदेश मंत्री भी कह रहे हैं।
जी। हम्म।
तो हमें डी लिंक करना पड़ेगा, अलग अलग स्वार्थ अलग अलग देशों की है उसको सोच के। इसीलिए ये ना सोचे चीन का नुकसान हमारा फ़ायदा, चीन का नुकसान अमेरिका का फ़ायदा, ये ऐसा नहीं है। और मैं समझता हूँ Trade Wars दुनिया में बढ़ेगी और उसके गिरफ्त में सभी मुल्क आएंगे, भारत भी शामिल है, वेस्टर्न यूरोप शामिल है।
जिसमें भारत भी शामिल है।
ये अभी तो वेस्ट एशिया में तो जंग सबसे बड़ा सवाल है, ट्रेड नहीं है, पर भूल नहीं जाना चाहिए, तेल वहाँ से सबके पास आता है, वो भी क्या होगा उसका वो भी देखना है।
क्योंकि ईरान और चीन दोनों ही ट्रंप के निशाने पे बहुत समय से, मतलब पिछले रिजीम में भी उन्होंने दो देशों को टारगेट किया था, उसमें ईरान है और चीन है। फ़िलहाल खाली चलते चलते एक चीज़ आपसे और जानना चाहूँगी मैं कि बहुत चर्चा ट्रंप के अवैज्ञानिक सोच को लेकर भी है, एक चिंता है वैज्ञानिक दुनिया में और ख़ास तौर से जलवायु परिवर्तन में, क्लाइमेट चेंज में, जिसको वो मानते ही नहीं हैं। वो कई आ, कह चुके हैं कि ये सब बकवास है, 500 साल में समुद्र का दर बढ़ेगा, तब तक क्या होगा, किसने देखा है। तो आ, पिछली बार आए थे तो पेरिस एग्रीमेंट से बाहर आया अमेरिका, आज आए हैं तो संकट और बढ़ गया, तो ये और बंटाढार हो जाएगा क्लाइमेट चेंज पर जो चिंता है,
कॉप 29 अभी पाँच दिन में शुरू होने वाला है, इस पर कोई दो राय नहीं है कि अमेरिका इससे बाहर आ जाएगा। फॉर्मली बाहर आए ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अमेरिका की जो पॉलिसी रही है ये कभी भी ग्लोबल वार्मिंग में शिरकत करके इसको रोकने के लिए क्या-क्या करना चाहिए उसके खिलाफ रहे।
क्योंकि उनको पैसा भी देना है, खर्च करना है।
तो इसीलिए मैं समझता हूँ कि इस वक्त सबसे बड़ा ट्रांजिशन, और एक दिन बात करेंगे, सबसे बड़ा ट्रांजिशन जो है कि रिन्यूएबल एनर्जीज का दर बहुत घटा है, इसीलिए सस्ता बिजली बनाना इस वक्त संभव है। सवाल है कि अगर हम उसको स्वीकार नहीं करेंगे तो कुछ स्वार्थ अलग इससे जुड़ा हुआ है, जैसे अमेरिका की तेल वो जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स के जगह बड़े-बड़े एस यू वी चलाते हैं तेल से, तो ये अलग डिस्कशन एक दिन और करेंगे, पर इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी।
कॉप 29 का भविष्य अंधकार है ट्रंप के जीतने की वजह से। बाइडन कुछ भी कहे कोई फर्क नहीं पड़ता, हालांकि बागडोर इस वक्त बाइडन के हाथ में है, पर जो भी कमिटमेंट करेंगे तो दो महीना बाद दो महीना बाद वो विड्रॉ हो जाएगा।
इम्प्लीमेंट हो, हाँ।
तो इसीलिए मैं समझता हूँ इसको देखते हैं, पर हाँ वहाँ पर जो भी करना है अमेरिका को ताक में रखने ही करना कर, रख रख के ही करना पड़ेगा, उसकी सहमति से ना पहले गाड़ी चली ना आगे गाड़ी चलेगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर।